नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल ओम्ट्रिक्स में दोस्तों यूपी बोल्ड एक्जाम 2020 परिक्षा के बाद पेपर का मिलान किया गया तो अधिकारियों के होश उड़ गए जिहाँ दोस्तों यूपी बोल्ड में अभी तक कि कोई ऐसा कोशन बेपर नहीं बचा है जो वाइरल नहुआ हो यानि कि जो पेपर लीक ना हुआ हो आपने ज़ादा तर सुना होगा कि यूपी बोल्ड की जितने भी कोशन बेपर थे चाहे हाई स्कूल के थे चाहे इंटर के थे उनमें सभी के सभी कोशन पेपर लीक थे जी हाँ दोस्तों आप सबने साही सुना या पे सभी कोशन पेपर वाइरल हो चुके हैं जैसा कि आप सब लोग जानते हो अब देखना ये है कि योगी सरकार क्या कदम उठाती है या फिर आपका यूपी बोल्ट क्या कदम उठाता है फिलाल इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कि आपका कौन सा पेपर फिर से लीक हो गया था इसकी जानकारी थोड़ी सी देर से पता चली लेकिन वो पेपर पूरा का पूरा लीक था इंटर में इंगलिश का पेपर पूरा का प पिला था उनके तो मेहनत करके अच्छे नंबर कहां आते हैं आप भी सब लोग जानते हो सो चलिए खबर पढ़ते हैं दोस्तों यूपी बोल्ट एक्जाम 2020 परिक्षा के बाद वाइरल पेपर का मिलान किया आ गया तो अजिकारियों के होश उड़ गए पेपर यहां पे ल रासुका की धमकीवा सीसी टीवी के इंतजाम के बीच बुद्धवार को इंटरमीडियेट अंग्रेजी का पेपर पांच घंटे पहले आउट हो गया था जिनको जिनको मिल गया होगा वो बड़िया सो में सो नंबल ले आएंगे बाकी जो लोग मेनत करके गए होंगे उनक इसको परिशाख खत्म करने के बाद वाइरल पेपर का मिलान हुआ तो अधिकारियों के होश उड़ गए पेपर आउट होने की पुस्ति के बाद अधिकारियों की बोलती बंद हो गई सबके सब यहां पे मिले हुए हैं कोई भी ऐसा अधिकारी नहीं है जो यहां पर नहीं बुद्वार को दूसरी पाली में इंटर्मीनेट अंग्रेजी की परिक्षा थी परिक्षा महतुपूर थी इसलिए अधिकारों ने सिकंजा कसने की कोशिश की थी सुबह से ही तयारी की थी अंग्रेजी की परिक्षा में ताबड तोड छापा डाल ला जाएगा अधिकारी अपनी तयारी करते रहें इसके पहले सुबा करीब 10 बजे अंग्रेजी का शोशल मीडिया पर पेपर वाइरल हो गया था इतना सब कुछ करने के बाद में भी अधिकारी जो लोग थी वो लोग कुछ नहीं कर पाए पूरा कपूर पूरा पेपर आपका 10 बजे आउट था पू उसका कोड 117-316-Y-E भी था पेपर के नीचे जो कोड़ पड़ा था वह जे टू एट सैवन फॉर सिक था इसकी जानकारी सुबा डी एम मनीश कुमार वर्मा ने दीग थी और उन्होंने कहा था कि परिक्षा खत्म होने के बाद इसकी जाज करवाई जाएगी और यहां पे हाला कि पेपर आउट होने की भनक D.I.O.S दफ्तर में लग चुकी है परिशा खत्म होने के बाद परिशार्थियों से पेपर लेकर पेपर का मिलान किया गया था वह बहु सेम निकला था अधिकारियों ने भी इसकी जाच की है अब आने वाले समय में देखना ये है कि सरका क्या करती है फिलाल मुझे ने लगता कि कुछ करेगी आप लोग को भी लगता होगा कि कुछ नहीं करेगी लेकिन हां कुछ नहीं करेगी फेपर आउट होने की पूस्टी हुई तो अफसरों ने चुपी साध ली डिया यूस सतेंद्र कुमार सिंग ने इस मामले में लेकिन बस मैं आप सब को एक बाते बताना चाहता था इस वीडियो के जरीए कि आप सब लोग मतलब अपने क्या बताऊं मैं कि लगभग लगभग सारे के सारे पेपर लीक थे और आगर आप मैंसे किसी को भी लीक पेपर मिला था तो उसको तो मज़ा आगया होगा जिसको भी मिला था वो वीडियो के नेचे कॉमेंट करके बताए और जिसको नहीं मिला था वो भी कॉमेंट करके बताए लेकिन एक बात गलत हो रही है दोस्तों मेहनत करने वाले हमेशा पीछे रह जाएंगे लेकिन जो लोग जुगाड से हैं जो लोग नकल करके आते हैं जो या फिर कोशन वेपर आउट करवा करके बनते हैं क्योंकि इन सब की सच्चाई जैसा कि आप सब लोगे इस वीडियो के जरीए जान सकते हो हिंदुस्तान वेपर की खबर है कोई फेक खबर नहीं है हाला कि वीडियो पे नीचे कॉमेंट करके बहुत लोग खाएंगे कि एक खबर फेक है अब एक बात बताओ मेरे को आपके सामय यहाँ पे लाइव हिंदुस्तान डाट कॉम की खुद की वेबसाइट खुली हुई है यहाँ पे आप निउज हिंदी पढ़ रहे होगे अफीशियल पेपर खुला हुआ है जो आपका घर में आता है आपके पेपर उसी की वेबसाइट है खबर देख लो यहाँ पे समवादाता मंजहनपूर की खबर है अपडेटेटेट 27 फरवदी 2020 अब इसमें फेक कुछ भी नहीं है आप सब के दिमाग में कुछ फेक है तो उसका लिए मैं कुछ नहीं कर सकता फिलाल वीडियो एकदम असली था वीडियो कैसा लगा वीडियो के निचे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कहाई तो प्लीज लाइक भी कर दीजे शेयर भी कर दीजे चैनल पर अगर आप नहीं आए तो सब्सक्राइब करके बैल आइकान जरूर दबा लेना वीडियो में इतना ही देखने के लिए आप सब को बहुत बहुत शुक्रिया टेक केर बाई बाई बाई लाइक भी के लिए तो